Hello everyone, welcome to knowledge mall और आज के Daily Current Affairs के सेशन में आप लोगों का स्वागत है। तो आज है 24 नवंबर 2022। तो 24 नवंबर 2022 के जितने भी इंपॉर्टेंट एग्जाम के व्यू से Current Affairs हैं उन सारे क्वेश्चन को मैं लेकर आई हूं आप सबों के लिए। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं आज 24 नवंबर का Current Affairs. तो क्वेश्चन है पहला कि हाल ही में किस देश की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौता की स्वीकृति दी है? आंसर है ऑप्शन बी, ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलियाई संसद ने भारत तथा ऑस्ट्रेलिया के बीच मुक्त व्यापार समझौते को स्वीकृति दे दी है। मुक्त व्यापार समझौता विभिन्न देशों के बीच एक समझौता है जो व्यापार बढ़ाने के दृष्टिकोण से आपसी बातचीत के माध्यम से व्यापार बाधाओं को कम करने या फिर उन्हें समाप्त करने का लक्ष्य रखता है। इसमें माल, सेवाएं, निवेश, बौद्धिक संपदा, प्रतिस्पर्धा, सरकारी खरीद और अन्य क्षेत्र शामिल हैं। बहत्तरवीं अंतर सेना वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022-23 किसने जीता? आंसर है इसका option B, army red. Army red team ने बहत्तरवीं अंतर सेना वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022-23 जीत ली है। इस चैंपियनशिप का समापन समारोह सिकंदराबाद के ईगल इंडोर वॉलीबॉल स्टेडियम में आयोजित किया गया था। भारतीय सेना के दो टीमों रेड और ग्रीन के अलावा भारतीय नौसेना और भारतीय वायुसेना की एक-एक टीम ने इसमें हिस्सा लिया। 21 नवंबर 2022 को भारतीय सेना ने कहां सैन्य अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन किया? आंसर है ऑप्शन डी, श्री गंगानगर में। राजस्थान के श्री गंगानगर में भारतीय सेना ने अपने अद्भुत शौर्य का प्रदर्शन किया है, जिसमें लेजर गाइडेड बमों को टारगेट पर हिट करने से लेकर मिसाइलों से दुश्मनों के ठिकानों को ध्वस्त करने का सैन्य अभ्यास किया। सेना ने इस सैन्य अभ्यास का नाम शत्रुनाश रखा है। हिंद प्रशांत क्षेत्रीय संवाद निम्न में से किस भारतीय सेना का एक शीर्ष स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक सम्मेलन है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, भारतीय नौसेना। चौथा हिंद प्रशांत क्षेत्रीय संवाद आईपीआरडी 23 नवंबर 2022 को दिल्ली में शुरू किया गया। आईपीआरडी भारतीय नौसेना का एक शीर्ष स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक सम्मेलन है। राष्ट्रीय समुद्री संस्थान नौसेना का ज्ञान साझेदार और इस कार्यक्रम के प्रत्येक संस्करण का मुख्य आयोजक है। आईपीआरडी 2022 का विषय हिंद प्रशांत महासागर पहल को क्रियाशील बनाना है।
साहित्य के जेसीबी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, खालिद जावेद को। प्रसिद्ध उर्दू लेखक खालिद जावेद को जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर 2022 से सम्मानित किया गया है। खालिद जावेद को उनके उपन्यास नेमत खाना के लिए यह सम्मान प्रदान किया गया है। इस नॉवेल का द पैराडाइज ऑफ फूड नाम से अंग्रेजी में अनुवाद बरा फारूकी ने किया है। 16 नवंबर 2022 को किसे केंद्रीय सरकार ने नीति आयोग का पूर्वकालीन सदस्य नियुक्त किया गया है? आंसर है ऑप्शन ए, अरविंद विरमानी को। 16 नवंबर को पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहकार अरविंद विरमानी को नीति आयोग का पूर्वकालीन सदस्य नियुक्त किया गया है। गरुड़ शक्ति निम्न में से किन दो देशों के बीच सेनाओं के विशेष बलों का संयुक्त युद्धाभ्यास है? आंसर है ऑप्शन सी, भारत व इंडोनेशिया के बीच। भारतीय विशेष सैनिक बलों की एक टुकड़ी वर्तमान में सांगाबुआना प्रशिक्षण क्षेत्र करावांग इंडोनेशिया में एक द्विपक्षीय संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास गरुड़ शक्ति में लगी हुई है। अभ्यास गरुड़ शक्ति का यह आठवां संस्करण है। 21 नवंबर 2022 को शुरू हुए इस अभ्यास का उद्देश्य दोनों सेनाओं के विशेष बलों के बीच समझ, सहयोग और अंतर परिचालन को बढ़ावा देना है। मिशन अमृत सरोवर योजना संबंधित है। आंसर है ऑप्शन डी, वर्षा जल संरक्षण के प्रति सामूहिक प्रतिबद्धता से। अमृत सरोवर योजना की शुरुआत दिनांक 24 अप्रैल 2022 को शुरू किया गया, जिसमें भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय के साथ जल शक्ति मंत्रालय, पंचायती राज मंत्रालय, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय आदि मिलकर काम कर रहे हैं। 15 अगस्त 2023 तक 50,000 अमृत सरोवर बनाने का लक्ष्य रखा गया है। मिशन अमृत सरोवर वर्षा जल संरक्षण के प्रति सामूहिक प्रतिबद्धता को दर्शाती है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2023 को किस वर्ष के रूप में घोषित किया है? आंसर है ऑप्शन बी, मोटे अनाज अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में। मोटा अनाज अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2023 का प्रारंभिक शुभारंभ समारोह 24 नवंबर 2022 को नई दिल्ली में आयोजित होगा। इस कार्यक्रम में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर शामिल होंगे। संयुक्त राष्ट्र की सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ से किसे सम्मानित किया गया?
आंसर है ऑप्शन ए पूर्णिमा देवी बर्मन को। भारतीय वन्यजीव वैज्ञानिक डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन को संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया है। पूर्णिमा देवी को पारिस्थितिकी तंत्र के क्षरण की रोकथाम के लिए यह पुरस्कार दिया गया। 24 नवंबर को सिख के किस गुरु की सहा, शहादत दिवस मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी गुरु तेग बहादुर की। नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने 1675 ईस्वी में दिल्ली में करवा दी थी। गुरु तेग बहादुर ने धर्म की रक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान दिया था। उनका यह बलिदान समस्त मानवता के लिए था, जिसके लिए उनको हिंद की चादर कहा गया है। 22 नवंबर 2022 को इनो ग्रुप के सबसे कम उम्र के संस्थापकों और सीईओ 22 वर्षीय रवि कुमार सागर को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर है option C doctor Abdul Kalam Seva award से। वर्ष 2021 के लिए तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार TNNAA में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन बी कुंवर भवानी सिंह सम्याल को। यह पुरस्कार land adventure, water adventure, air adventure और लाइफ टाइम अचीवमेंट नामक चार श्रेणियों में दिया जाता है, जिसमें कि लैंड एडवेंचर एडवेंचर में ये सुश्री नैना धाकड़ को दिया गया, वाटर एडवेंचर ये श्री शुभम धनंजय वनमाली को दिया गया और लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार ये ग्रुप कैप्टन कुंवर भवानी सिंह सम्याल को दिया गया। पुरस्कार विजेताओं में से प्रत्येक को लघु प्रतिमा, प्रमाण पत्र और 15 लाख रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है। तो ये थे 24 नवंबर 2022 के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs जो कि आपको आने वाले हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ इसे जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। धन्यवाद।